Find time period of oscillation. यहाँ हमने एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम लिया है, थ्री स्प्रिंग्स हैं, दोनों स्प्रिंग्स जो है वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री पर है। ये दोनों स्प्रिंग्स के बीच में एंगल 135 डिग्री है और इन स्प्रिंग के बीच में एंगल जो है ये भी 135 डिग्री का एंगल है। ठीक है, अब मैं आपसे ये बोलता हूँ ब्लॉक को अगर डाउनवर्ड डायरेक्शन में डिस्प्लेस किया जाए तो उस कंडीशन में ये पूरा सिस्टम जो है वो वर्टिकल एक्सिस के अलोंग ऑसिलेट होगा और इस ऑसिलेशन के लिए हमें जो है वो टाइम पीरियड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्लियर है? अब देखें ध्यान से, डायग्राम को फिर से मैं एक बार रीड्रॉ करता हूं। देखें ये फर्स्ट स्प्रिंग है, सेकंड स्प्रिंग इसके परपेंडिकुलर है और थर्ड स्प्रिंग जो है वो ये है। ठीक है, ऑब्जेक्ट या ये ब्लॉक यहां बना देते हैं। अगर आप ब्लॉक को डिस्प्लेस करते हैं, इसका डिस्प्लेसमेंट मान लेते हैं, ये डिस्प्लेसमेंट जो है वाई इसका डिस्प्लेसमेंट है। ठीक है, एक बात हम जानते हैं, हम ऑसिलेशन की कंडीशन को स्टडी कर रहे हैं तो यहाँ पर displacement of particle should be negligible. Oscillation में जो है वो पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जो है वो आपका नेग्लिजिबल होना चाहिए। ठीक है, उस कंडीशन में आप देखें इधर ध्यान से, ये मैं बात क्यों बोल रहा हूं। सबसे पहले इस स्प्रिंग की बात करें तो ये आपका लेंथ इसकी इंक्रीज हो जाएगी और ये स्प्रिंग यहाँ आ जाएगी। इसी तरीके से ये वाली स्प्रिंग भी यहाँ होगी। ठीक है, अब बेटा अगर ये डिस्प्लेसमेंट नेग्लिजिबल है तो हम ये बोल सकते हैं कि अगर यहाँ पर एंगल जो है वो एंगल आपका 45 डिग्री है और ये वाला एंगल भी अगर 45 डिग्री है तो उस कंडीशन में ये दोनों एंगल भी हम 45 डिग्री अज्यूम कर सकते हैं क्योंकि पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जो है वो नेग्लिजिबल है। अब देखें आप ध्यान से, हाँ यहाँ पर एक परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉ किया और इसी तरीके से एक परपेंडिकुलर यहाँ ड्रॉ कर दिया। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल है, ये लाइन जो होगी वो इस ग्रीन वाली लाइन के यहाँ तक के इक्वल होगी। इसी तरीके से ये ब्लैक वाली लाइन जो है वो इस ग्रीन वाली लाइन के यहाँ तक इक्वल होगी। ठीक है, ये डिस्प्लेसमेंट हमें पता है y है, एंगल दोनों तरफ हमें पता है 45 डिग्री है, तो इन दोनों स्प्रिंग का यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ये होगा, इसकी वैल्यू अगर मुझे लिखनी है तो इसकी वैल्यू जो आ जाएगी, ये वैल्यू यहाँ से यहाँ तक, ये जो वैल्यू होगी बेटा इस y का 45 की तरफ अगर कंपोनेंट लेता हूं मैं तो ये वैल्यू मुझे मिलेगी यहाँ पर y cos 45, या फिर इसे लिख सकता हूं मैं y by root two के इक्वल। इसी तरीके से अगर यहां भी डिस्प्लेसमेंट लिखा जाए तो ये डिस्प्लेसमेंट जो होगा ये भी आपका जो है y by root two के इक्वल मैं ले सकता हूं। ठीक है, इस तरीके से हमने इन दोनों स्प्रिंग का जो है वो डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट कर दिया। अब हमें तीनों स्प्रिंग के लिए डिस्प्लेसमेंट पता है। सबसे पहले जो वर्टिकल स्प्रिंग है वो डिस्प्लेस हुई है आपकी y length तक, ये दोनों स्प्रिंग जो है वो डिस्प्लेस हुई है y by root two distance तक, ये डिस्प्लेस हुई है। ठीक है, अब आप देखें ध्यान से, एक बार फिर से डायग्राम यहां पर मैं बनाऊंगा।
देखें इधर, ये फर्स्ट स्प्रिंग, हम्म, ये फर्स्ट स्प्रिंग है, सेकंड स्प्रिंग इसके परपेंडिकुलर है, थर्ड स्प्रिंग ये वाली है। हाँ, आप एक बात को यहाँ पर ध्यान रखें, इन ग्रीन वाली लाइन को देखें या फिर इन ब्लैक वाली लाइन को देखें, हमें पता है ये जो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है वो नेग्लिजिबल है, आप इसको एक जैसा मान सकते हैं, इस वजह से कोई सा भी डायग्राम आप बना सकते हैं। अब देखें इधर ध्यान से, इन फोर्स की डायरेक्शन बनाते हैं। फोर्स की अगर डायरेक्शन की बात करें तो सबसे पहले ये जो आपका यहाँ पर वर्टिकल स्प्रिंग है, इस पर स्प्रिंग फोर्स ये ब्लॉक को अपवर्ड डायरेक्शन में रिस्टोर करना चाहेगी, तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में इसको रिस्टोर करेगी, तो उस कंडीशन में यहाँ जो फोर्स होगा ड्यू टू वर्टिकल स्प्रिंग, ये अपवर्ड डायरेक्शन में आपका रिस्टोरिंग फोर्स होगा। और अगर इसकी वैल्यू मैं लिखता हूँ यहाँ पर, तो मैं लिख सकता हूँ के वाई के इक्वल, क्योंकि इस स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट जो था, वर्टिकल स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट वाई था, तो इसके लिए रीस्टोरिंग फोर्स की वैल्यू अपवर्ड डायरेक्शन में के वाई के इक्वल आएगी। ठीक है, इसी तरीके से अगर इन दोनों स्प्रिंग का लिखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर होगा और एक फोर्स जो है वो यहाँ पर ये रीस्टोरिंग फोर्सेज होंगे। ठीक है, वैल्यू हमें पता है, हम लिख सकते हैं के डिस्प्लेसमेंट दोनों तरफ आपका y बाई रूट टू है, तो ये लिख सकते हैं y बाई रूट टू। इसी तरीके से इसका भी लिखेंगे तो ये भी होगा आपका के वाई बाई रूट टू के इक्वल। ठीक है, हम सबसे पहले इन दोनों फोर्सेस को ऐड करते हैं, दोनों के बीच में एंगल जो है वो 90 डिग्री है। 90 डिग्री पर दोनों को अगर ऐड किया जाए तो बाइसेक्टर एक्सिस पर फोर्स मिलेगा आपको root two times root two into आपने लिखा के वाई बाई रूट टू। ठीक है, इन दोनों को आप कैंसिल करेंगे तो इन दोनों फोर्सेस का जो रिजल्टेंट फोर्स होगा, ये रिजल्टेंट फोर्स भी यहाँ पर होगा, इसकी वैल्यू भी आपकी के वाई के इक्वल होगी। तो हम बोल सकते हैं बाइसेक्टर एक्सिस पर टोटल फोर्स जो है वो टू वाई के इक्वल है। अब देखिए ध्यान से इसको कंपेयर करें, इन तीनों स्प्रिंग के लिए मैंने लिखा है यहाँ पर के इक्विवेलेंट डिस्प्लेसमेंट ब्लॉक का जो है वो एक्स है, तो ये आपका टोटल रीस्टोरिंग फोर्स, और रीस्टोरिंग फोर्स की वैल्यू लिखेंगे तो किसके इक्वल होगी, तो ये होगी आपके टू के, सॉरी यहाँ लिखेंगे अपन के इक्विवेलेंट, और डिस्प्लेसमेंट है ब्लॉक का y इक्वल्स टू लिखा मैंने टू के वाई के इक्वल। ठीक है, ये फोर्स यहाँ पर के वाई और के वाई, तो यहाँ से हम y तो कैंसिल आउट कर सकते हैं, और के इक्विवेलेंट की वैल्यू जो मुझे मिलेगी वो होगी आपकी टू के के इक्वल। ठीक है, टाइम पीरियड का फॉर्मूला तो टी इक्वल्स टू हम बोलते हैं यहाँ पर two pi root M by K के इक्वल। तो आप के इक्विवेलेंट की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो उस कंडीशन में टाइम पीरियड मुझे मिलेगा यहाँ पर two pi root M by two K के इक्वल। ये जो है वो इस सिस्टम के लिए टाइम पीरियड की वैल्यू होगी। ठीक है, एक एग्जांपल और लेते हैं, देखें इधर ध्यान से। हाँ बेटा, सेकंड एग्जांपल देखें आप, फिर से मैंने एक यहाँ पर स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम बनाया, और स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम में जो स्प्रिंग्स हैं उनके बीच में एंगल, ये फर्स्ट एंगल आपका 120 डिग्री है, ये एंगल जो है ये भी 120 डिग्री है और ये एंगल जो है ये भी 120 डिग्री का एंगल है। ठीक है, ब्लॉक को फिर से अपने वर्टिकल एक्सिस के अलोंग डिस्प्लेस किया तो उस कंडीशन में पूरा सिस्टम फिर से आपका ऑसिलेट होगा। इसके लिए हमें टाइम पीरियड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखें किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं। ये सिर्फ आपके रिवीजन के लिए जो मैंने आपको एक बार बताया, सब कुछ बिल्कुल वैसा का वैसा ही है। फर्स्ट स्प्रिंग बेटा ये है, सेकंड स्प्रिंग 120 डिग्री पर और थर्ड स्प्रिंग यहाँ 120 डिग्री पर। ठीक है, आप देखें इधर ध्यान से, ये ब्लॉक, इस ब्लॉक को आपने डिस्प्लेस किया, ये डिस्प्लेस किया तो यहाँ आ गया डिस्प्लेसमेंट। अगेन इसका मैंने लिखा y, ये स्प्रिंग्स यहाँ तक स्ट्रेच होगी, ये स्प्रिंग ऐसे स्ट्रेच हो जाएगी। एंगल आप फिर से बोल सकते हैं, यहाँ पर एंगल टोटल 120 था तो ये 60 डिग्री का एंगल है और इस तरफ भी एंगल जो है वो 60 डिग्री का होगा। तो हम इन दोनों एंगल को भी 60 60 यहाँ पर जो है अज्यूम कर सकते हैं क्योंकि पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जो है वो नेग्लिजिबल है। अब देखें फिर से यहाँ पर मैंने अगेन यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ की है, ये एक परपेंडिकुलर यहाँ बना दिया, सेकंड परपेंडिकुलर यहाँ बना दिया, ये लेंथ जो है वो इसके यहाँ तक के इक्वल है। इसी तरीके से ये वाली लेंथ जो है वो इसके इक्वल है। हमें अगर इस स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट और इसका डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करना है तो ये जो डिस्प्लेसमेंट होगा ये आपको मिलेगा यहाँ से यहाँ तक। इस डिस्प्लेसमेंट की अगर वैल्यू लिखनी है तो y का अगेन आपको कंपोनेंट लिखना है तो आप लिखेंगे y cos 60 के इक्वल। ठीक है, ये आप लिख सकते हैं y by two. ठीक है, इसी तरीके से आप यहाँ भी इस स्प्रिंग का भी अगर डिस्प्लेसमेंट लिखते हैं इतना, तो ये डिस्प्लेसमेंट भी आपका होगा y by two के इक्वल। ठीक है, एक बार फिर से डायग्राम को हम यहाँ पर जो है ड्रॉ करते हैं। देखें फर्स्ट स्प्रिंग ये है, सेकंड स्प्रिंग इससे 120 डिग्री पर है और थर्ड स्प्रिंग यहाँ पर है। क्लियर है? अब मैं यहाँ पर फोर्स बनाता हूँ। तो बेटा ये देखें आप लोग, सबसे पहले जो आपकी वर्टिकल स्प्रिंग है इस पर इसका रीस्टोरिंग फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में होगा, तो ये रीस्टोरिंग फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में। डिस्प्लेसमेंट इस स्प्रिंग का y है तो इसका रीस्टोरिंग फोर्स अगर मैं लिखता हूं तो ये होगा के वाई के इक्वल। ठीक है, इस स्प्रिंग पर फोर्स, रीस्टोरिंग फोर्स की डायरेक्शन ये आ जाएगी और इसी तरीके से इस स्प्रिंग पर रीस्टोरिंग फोर्स की डायरेक्शन ये होगी। ठीक है, इनकी वैल्यू लिखनी है तो मुझे लिखना है के और डिस्प्लेसमेंट इसका जो है वो आपका y by two है दोनों तरफ, तो आप लिख सकते हैं y by two. इस तरफ भी आपके y by two.
इन दोनों फोर्सेस को अगर हम ऐड करते हैं तो 120 डिग्री पर अगर फोर्सेस को ऐड किया जाए तो जो रिजल्टेंट होता है वो किसी एक फोर्स के इक्वल आता है। अगर दोनों फोर्स इक्वल है तो, तो उस कंडीशन में हम बोल सकते हैं इन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा ये भी इसी डायरेक्शन में होगा और वैल्यू होगी आपकी किसी एक फोर्स के इक्वल के वाई बाई टू के इक्वल। ठीक है, तो हमें यहाँ पर बाइसेक्टर एक्सिस पर टोटल फोर्स मिल चुका है। यहाँ पर मैंने लिखा है के इक्विवेलेंट, ऑब्जेक्ट का जो आपका डिस्प्लेसमेंट है वो y है इक्वल्स टू टोटल आपका रिस्टोरिंग फोर्स है आपका के वाई प्लस के वाई बाई टू के इक्वल। ठीक है, तो यहाँ से हमें के इक्विवेलेंट की जो वैल्यू मिलेगी वो मिल जाएगी थ्री बाई टू के के इक्वल। ठीक है, अब हम अगर टाइम पीरियड लिखते हैं तो t equals to two pi root m by K. Again आप जो है वो के इक्विवेलेंट की वैल्यू लिखेंगे तो आपको मिलेगा टू पाई एम अपॉन के की वैल्यू लिखेंगे तो ये थ्री के बाई टू। तो बेटा कॉन्सेप्ट दोनों क्वेश्चन में सेम था, सिर्फ आपको ध्यान रखना है एंगल और फिर आपको जो है इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्लियर है?